हेलो क्लास फोर्थ, आज हम आपको आपके सामान्य ज्ञान यानी जीके का आ, वीडियो भेजने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको लेसन 19 से स्टार्ट करेंगे। ओके, लेसन 19 है बच्चों आपका भौगोलिक ज्ञान। ठीक है, देखिए इसमें क्या है कि सही उत्तर के सामने आपको टिक लगाना है। ओके, पृथ्वी किसके चारों ओर घूमती है? सूर्य के। भूमि के ऊंचे उठे हुए भाग को क्या कहते हैं? पर्वत। तीन ओर से जल से घिरे भूभाग को क्या कहते हैं बच्चों? प्रायद्वीप। दो खंडों के बीच से होकर बहने वाली पतली जलधारा को क्या कहते हैं? जल। ठीक है, भारत के उत्तर में कौन सा पर्वत है? हिमालय। चंद्रमा अपना प्रकाश किससे लेता है? सूर्य से। भारत से होकर गुजरने वाली रेखा कौन सी है? कर्क रेखा। ठीक है, समय के निर्धारण के लिए किन रेखाओं को देखा जाता है? देशांतर रेखाओं को। चारों ओर से जल से घिरे भूभाग को क्या कहते हैं? द्वीप। विश्व के ठीक बीच से होकर गुजरने वाली रेखा का क्या नाम है? भूमध्य रेखा। ओके बच्चों, अब आप लेसन ट्वेंटी पे आइए। लेसन ट्वेंटी है बच्चों आपका भारतीय सम्मान एवं पुरस्कार, यानी कि सम्मान कौन सा और पुरस्कार कौन सा दिया जाएगा, इसका आपको इसमें ज्ञान मिलेगा। ठीक, पहला है भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान भारत रत्न। ठीक, युद्ध में शत्रु के विरुद्ध शौर्य एवं बहादुरी के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है बच्चों? परमवीर चक्र। और शांति काल में बहादुरी के लिए जो दिया जाता है सैनिक सम्मान, उसे कहते हैं अशोक चक्र। ओके, सन 1961 में आरंभ किया गया पुरस्कार जो देश के उत्कृष्ट खिलाड़ियों को दिया गया, उसे कहा जाता है अर्जुन पुरस्कार। प्रसिद्ध साहित्यिक संस्था द्वारा साहित्य के क्षेत्र में जो पुरस्कार दिया जाता है उसको ज्ञानपीठ पुरस्कार कहते हैं। ठीक है, सिनेमा के क्षेत्र में कौन सा दिया जाता है? दादा साहब फाल्के पुरस्कार। कला के क्षेत्र में योगदान के लिए कौन सा? कालिदास सम्मान। सरकार द्वारा खेलों में अच्छे प्रशिक्षण के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार। ठीक है बच्चों, आपका लेसन ट्वेंटी खत्म होता है, अब ट्वेंटी वन में लेसन ट्वेंटी वन बच्चों आपका है विभिन्न देशों की मुद्राएं। आपको बताना है कि किस देश में कौन सी मुद्रा चलती है, यानी कि रुपया कौन सा चलता है। ठीक, संयुक्त राज्य अमेरिका में डॉलर, जर्मनी जर्मनी में ड्यूश मार्क, फ्रांस में फ्रैंक, इंग्लैंड में पाउंड, जापान में येन, चीन में युआन, इटली में लीरा, रूस में रूबल, ब्राजील में कुजोडो, डेनमार्क में क्रोन, कनाडा में डॉलर और भारत में क्या चलता है? रुपया। ईरान में दिनार, इराक में रियाल और बुल्गारिया में लेव। ओके बच्चों, ये आपको अच्छे से पढ़ना है, हम मैचिंग में भी दे सकते हैं। ओके, लेसन ट्वेंटी वन में बच्चों आपको ये देखिए कुछ रुपए दिए गए हैं जो आपको इधर से मैचिंग करना है। तो सबसे पहले आप क्या करिए, अपने रुपए में वन टू थ्री डाल लीजिए, ठीक है। इन सब में वन टू थ्री हमने डाल लिया। अब देखिए वन को वन को हमने इधर मिलाया बुल्गारिया से, ठीक है, वन को बुल्गारिया से, और टू को टू को हमने मिलाया है इंग्लैंड से, ठीक है, और थ्री थ्री जो है हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका से, ठीक। फोर नंबर तो बच्चों आपको पता ही है, गांधी जी बने हुए हैं, ये भारत के हैं, ठीक। पांचवा देखिए बच्चों किसका है, जापान का, और सिक्स नंबर इराक, ठीक, और सेवन नंबर आपका गया रियोल। ओके बच्चों, ये आपकी रुपए की जो थी मैचिंग थी, ये आपको अच्छे समझना है कौन सा रुपया कहाँ पर चलता है। ओके, नेक्स्ट लेसन पे आइए। लेसन लेसन ट्वेंटी टू है ना बच्चों, ट्वेंटी टू में है विज्ञान जगत और गैसें, ठीक है, गैसों के बारे में इसमें बताया गया है। सही उत्तर के सामने इसमें भी सही का निशान लगाना है। अब आग बुझाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग होती है? नाइट्रोजन। हवा के गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? हाइड्रोजन। बायोगैस किससे बनती है? गोबर से। मनुष्य द्वारा सांस लेने में कौन सी गैस प्रयोग होती है? ऑक्सीजन। पौधों द्वारा दिन में छोड़ी गई जाने वाली गैस कौन सी है? ऑक्सीजन। अगरबत्ती जलाने में कौन सी गैस निकलती? Carbon dioxide. पानी किन गैसों का मिश्रण है? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। मनुष्य द्वारा श्वसन क्रिया में छोड़ी जाने वाली कौन सी गैस होती है बच्चों? कार्बन डाइऑक्साइड, जो आपको अच्छे से पता है। फ्रिज की मशीन में कौन सी गैस होती है? अमोनिया। पौधों द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया को क्या में कौन सी गैस प्रयोग होती है? Carbon dioxide. Okay, अब आप अपने लेसन ट्वेंटी थ्री में आइए। ट्वेंटी थ्री है बच्चों आपका महत्वपूर्ण दिवस, ठीक है, कौन सा दिवस किस दिन मनाया जाता है? देखिए हम आपको बताएंगे, मैचिंग आप भी साथ साथ में करिएगा। आठ मार्च, आठ मार्च को मनाया जाता है महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ठीक है, ठीक। इक्कीस मार्च को क्या होता है बच्चों? विश्व वन दिवस, ठीक है, विश्व वन दिवस। फिर देखिए तेईस मार्च को क्या होता है बच्चों? विश्व मौसम विज्ञान दिवस, ठीक। अब देखिए फोर नंबर यानी कि सात अप्रैल, सात अप्रैल को क्या होता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस, ठीक है। एक मई यानी कि पाँचवें नंबर पे एक मई को क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, ठीक है। और देखिए सिक्स नंबर आठ मई को, आठ मई को होता है विश्व रेड क्रॉस दिवस, ठीक। सातवां है पंद्रह मई को क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। फिर देखिए सत्रह मई को क्या होता है? विश्व दूरसंचार दिवस। पाँच जून को क्या होता है? विश्व पर्यावरण दिवस। फिर देखिए छब्बीस जून को क्या होता है बच्चों? अंतर्राष्ट्रीय मादक द्रव्य निषेध दिवस, ठीक है।
उसके बाद देखिए ग्यारह नंबर यानी ग्यारह जुलाई को क्या मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस। ठीक, आठ सितंबर बारहवां नंबर पे देखिए क्या आता है? विश्व साक्षरता दिवस। दस दिसंबर यानी तेरह को होता है विश्व मानव अधिकार दिवस। और देखिए फोर्टीन सत्ताईस सितंबर को होता है विश्व पर्यटन दिवस। ओके बच्चों, ये आपको अच्छे से पढ़ना है, ये मैचिंग भी दे सकते हैं और खाली जगह में भी दे सकते हैं। अब चौबीस में आइए, पार्ट चौबीस, ठीक है बच्चों, आपका है भारत स्वतंत्रता आंदोलन संबंधित प्रमुख नारे। कि ये नारे दिए गए हैं कि और ये नारा किसने लगाया था, किस महान इंसान ने, उसका नाम आपको लिखना है। पहला देखिए क्या है, पहला है स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। ये बच्चों बात कही थी बाल धर गंगाधर तिलक ने, ठीक है। दूसरा है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये कहा था राम प्रसाद बिस्मिल ने। फिर देखिए सारे जहाँ से अच्छा, ये किसने कहा था? डॉक्टर इकबाल ने। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी, जो आपको पहले से ही पता है। पंद्रह देखिए इंकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, करो या मरो महात्मा गांधी, ठीक है। फिर पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा सुभाष चंद्र बोस, आराम हम हराम है ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। फिर भारत छोड़ो महात्मा गांधी ने। फिर विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, ये किसने कहा था? श्यामलाल गुप्ता ने। ओके बच्चों, ये नारे आपको अच्छे से याद करने हैं। अब आपको ये चैप्टर यहीं से ख़त्म होता है। अब हमने जो आपको जीके की शीट दी थी उसमें हम आपको ले चलेंगे।
हाँ।
तो सेकंड क्लास बताया। हेलो, अब देखिए आप हमारे शीट में आते हैं और इस शीट में देखिए बच्चों, ये शीट हमने आपको हॉलीडे में दिया था, आपको ये सारे क्वेश्चन याद भी हो गए होंगे। एक बार हम आपको फिर से रिवाइज़ करवाते हैं। हमारे देश का नाम क्या है? भारत। हमारे भारत का नाम किस महापुरुष के नाम पर पड़ा? भारत के नाम पर, ठीक। भारत के आ, और किस किस के नाम से इसको जाना जाता है? इंडिया और हिंदुस्तान। आप देखिए हमारे देश की राजधानी क्या है? दिल्ली। हमारे देश कब आज़ाद हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक। छब्बीस जनवरी को हम किस रूप में मनाते हैं? गणतंत्र दिवस के रूप में। हमारे देश के राष्ट्रीय राष्ट्रपिता कौन है? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? मोहनदास करमचंद गांधी। महात्मा गांधी कब पैदा हुए? दो अक्टूबर सन अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है। अब अगले पेज पर आइए। अगले पेज में देखिए लिखा है हमारे देश की राष्ट्रभाषा क्या है? हिंदी। हमारे देश की मुद्रा का क्या नाम है? रुपया। हमारे देश के झंडे का क्या रूप है? तिरंगा। हमारे तिरंगे में तीनों रंगों का क्या अर्थ है? केसरिया रंग का अर्थ है बलिदान, सफ़ेद रंग का अर्थ है शांति और हरे रंग का अर्थ है हरियाली।
हमारे देश के झंडे में किस रंग की और कितनी तीलियाँ हैं? तो नीले रंग की चौबीस तीलियाँ हैं। ये तीलियाँ किसका प्रतीक है? लगातार उन्नति का। हमारे देश का राष्ट्रगान क्या है? जनगण मन। राष्ट्रगान किसने लिखा? गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने। राष्ट्रगान के गाने में कितना समय लगता है? फिफ्टी टू सेकेंड यानी बावन सेकेंड। भारत का राष्ट्रगीत क्या है? वंदे मातरम। राष्ट्रगीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार क्या है? भारत रत्न। अब बच्चों आपकी जीके की शीट भी खत्म होती है और सारे लेसन भी समाप्त होते हैं। अब आपका जीके का एनुअल कोर्स खत्म होता है, ओके।